Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों, PI Industries पे अपने प्रीवियस वीडियो में मैं आपको ब्रेकआउट एंड ब्रेकडाउन समझाया। उसके बाद हमारा एंट्री 3450 से लेकर 3460 में हुआ है। हमारा short term target 3540, professional short term target 3590 and final target 3700 and 3590 के ऊपर हम लोग ट्रेलिंग कर रहे थे। स्टॉक के अंदर ट्रेलिंग नहीं लगा, डायरेक्ट 3700 टारगेट अचीव होने के बाद स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है 3761। अब PI Industries में हमारे हो गए पूरे टारगेट अचीव और आज मैं आपको अपडेट देने वाला हूं कि स्टॉक के अंदर अभी हम लोगों को काम करना नहीं है। क्यों नहीं है, मैं आपको क्लियरली समझाता हूँ। आप एमएसीडी देखो, एमएसीडी में क्या होता है, अगर फाइनल क्लबिंग के बाद भी स्टॉक अगर जानबूझ के पब्लिक को ट्रैप करना चाहता है तो वो बाइंग देता है, ठीक है, जानबूझ के। और जो बाइंग देता है उसका फॉल देके फिर उसका ही बाइंग देके फिर फॉल देता है। जो यहाँ पे अभी उसी तरीके से PI Industries फॉर्म करने वाला है इम्प्रॉपर बाइंग। अब ये जो इम्प्रॉपर बाइंग होगा, ये इम्प्रॉपर बाइंग कहाँ तक जाएगा, ये इम्प्रॉपर बाइंग जाएगा प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल यहाँ तक, एंड हो सका तो प्रीवियस सेकंड ब्रेकडाउन लेवल यहाँ तक। अब जब यहाँ पे जाएगा ये क्या करेगा, बायर को अट्रैक्टिव प्राइस बता के अट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा। जिधर हम लोग क्या करते हैं, नो ट्रेडिंग जोन में काम करते हैं, यानी इधर हम लोगों को काम करना नहीं है। और स्टॉक सेलिंग जाते जाते जानबूझ के प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल पे क्लोजिंग दे रहा है। जो क्लोजिंग यहाँ पे क्या होगा, proper breakdown level and fake breakout बनेगा यहाँ पे, समझ गए। ब्रेकडाउन यानी गिरेगा, फेक ब्रेकआउट का मतलब भी गिरेगा। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे सिंपल लेवल मैं आपको बताना चाहता हूँ अपने एमएसीडी में और मैट्रिक्स सीरीज में देखकर कि स्टॉक अभी यहाँ पे जानबूझ के इम्प्रॉपर बाइंग दे रहा है, बस यही मैं आपको समझाना चाहता हूँ। एंड आप मैट्रिक्स सीरीज भी देखो, सेलिंग के बाद जानबूझ के बाइंग दे रहा है बायर को अट्रैक्ट करने के लिए, जो टोटली इम्प्रॉपर है, समझ गए आप, टोटल ही इम्प्रॉपर है। तो मैं सजेस्ट करता हूँ कि टारगेट अचीव हो गया, निकल जाओ। जब पोजीशन बनेगा मैं खुद एक नया वीडियो अपलोड करके बता दूंगा कि PI Industries में कहाँ पे काम करना है। दोस्तों यही था मेरा अपडेट PI Industries पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.